हलो फ्रेंज वेल्टम बैंके माई चैनल लीगल हेल्पिन हिंदी फ्रेंज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गोवा हाटी हाई कोड के एक लेटेस जच्च्मन के बारे में दोस्तो आए दिन हम नाबालिक बच्चों के साथ होने वाले यौन अपराद के बारे में सुनते रहते हैं तो इस तरह के जब अपराद होते हैं तो उनके जो केस फाइल किये जाते हैं वो उनके माबाप के द्वारा ही किये जाते हैं तो जब इस तरह से नाबालिक बच्चों के साथ कोई यौन अपराद होता है तो उसके शिकायत भी उनके माता-पिता के द्वारा ही की जाती है तो क्या इस तरह के केसों में समझोता उनके माता-पिता के द्वारा किया जा सकता है क्या इस तरह की इजाज़त दी जा सकती है च नाबालिक बच्चे के साथ जो यौन उत्पीडन किया जाता है या फिर करने की कोशिश की जाती है ऐसे अपराधों को इसलिए रद नहीं किया जाएगा क्योंकि इन अपराधों में पीडिता यानि की नाबालिक बच्चे के माता पिता ने समझोता कर लिया है। इस केस में आरोपी पर पॉक्सो एक्ट के तहट सेक्षन 354A क्लॉस 2 और IPC 307 के तहट मामले को दर्च किया गया था क्योंकि मामला ये था कि पीडित के पिता ने पुलिस को ये इंफोमिशन दी थी कि जब उनकी नाबालिक बेटी घर लोट रही थी तो आरोपी उसे खीच कर किसी सूनसान जगा पर ले गया और उसके साथ दुश्कर्म करने के बाद उस बच्चे की हत्या करने की कोशिश की थी पिता के द्वारा शिकायत को दर्च करने के बाद आरोपी को गिरिफतार किया गया और उसे जमानत पर रिहा भी कर दिया गया की हाई कोट में गुहार लगाई सरकारी वकिल का कहना था कि ये बहुत ही घिनोना अपराध है और इस तरह के अपराधों में समझोता नहीं किया जा सकता और ना ही आरोपी को रिहा किया जा सकता है मामले को सुनने के बाद कोट ने कहा कि कोट CRPC के सेक्षन 320 में अपनी पावर उसको यूज करके अपराधिक कारिवाई को रद भी कर सकती है लेकिन यहां पर मामला एक नाबालिक बच्चे का है जिसके खिलाफ एक घिनोना अपराध हुआ है ऐसे में कोट अपराधिक कारिवाई को आरोपी के पीडित परिवार के साथ समझोते को लेकर रद नहीं कर सक और इसी के साथ हाई कोट ने ट्रायल कोट को मुकदमे को आगे बढ़ाने के निर्देश भी दे दिये तो हो फ्रेंट के आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो इंफोमिशन अच्छा लगा है इंफोमिशन अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा